कि ही काई सब्सक्राइब आज की सीडियो में आपको बता हूँ कि आप असफाल्ट 9 इंडिया में कैसे प्ले कर सकते हो जैसे कि यह गेम अभी तक इंडियान्स के लेवलेबल नहीं और फिलिपिन्स में लॉंच होई है आज मैं आपको बता हूँगा कि आप इसको अपने फून में कैसे इंस्टाउल कर सकते हो और अपनी कंट्री यानि इंडिया में इस गेम को और किसी भी कंट्री में इस गेम को कैसे कह सकते हो इस गेम को अपनी कंट्री में खेलने के लिए आपको सबसे पहले है वो थोड़ा आपको सर्वर्स में मैनुपलेशन करना होगा जो आपकी करन्ट लोकेशन उसको आपको फिलिपिन्स में चेंज करना होगा डाउनलोड कर लो एक्सप्रेस वीपिन को प्लेशोर से अल दे लिंक्स आर इन दे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दाउन बिलव अफर ओपनिग प्लेशन फिलिपिन्स विया सिंगपुर्स इसको आपको सेलेक्ट करजेना है select करने के बाद just click on continue and after clicking on continue your VPN will be connected to Philippines so अब आप ready हो game को download करने के लिए after connecting the VPN download the APK and OBB फाइल links are in the description box down below सबसे बहले आपको application को install कर लेना है application को install कर देने के बाद आपको data को move करना है OBB में data का size should be around 1.20 GB अगर game install करने के बाद आपको license check वाला issue आता है और get the game करने के बाद आपका link प्लेश्टोर बे डारेक्ट हो जाता है तो उसके लिए मेरे पास ये solution आप सब के लिए go and install lucky patcher in your android device अगर आपका android rooted है तो बहुत chances हैं कि ये चल जाएगा आपको बस आपे ब्लॉग प्लेश्टोर दिखाएगा तो आपको install anyway कर देना है then game पर क्लिक करने के बाद click on create modified APK after clicking on it you have to click on APK without license verification इस पर करते ही आपको manual mode पर क्लिक कर देना है and you are ready to go to play your Asphalt 9 so अब छोटा सा एक overview देता हूं आपको Asphalt 9 का मैं Asphalt 9 में ज्यादा कुछ नहीं है Asphalt 8 जैसी है बट इसमें जो ये pop-ups पकार होते हैं ये बहुत ही अच्छे graphics में है talking about the controls and the game itself game Asphalt 8 से बहुत मिलती जूलती है और race tracks में मुझे इतना कुछ improvement नहीं लगा जैसमें Asphalt 8 एक साल खेली थी तो यार Asphalt 9 में बस आपको कुछ cars नहीं मिल जाएंगी थोड़े बहुत ग्राफिक अपडाउन है otherwise game बहुत लोकलाई का Asphalt 8 की तरह but let's see future में हमें और क्या update मिलते है so that's it for this video guys I hope you love it and if you did so please like and comment and tell me how the video was and don't forget to subscribe this channel for more videos like this share it with your android valley gaming friends and I will catch you up in the next one till then peace and I will catch you up in the next one